आज हम सीखेंगे केंद्रीय प्रवृत्ति के एक मापक बहुलक के बारे में। बहुलक यानी मोड, यह शब्द फ्रांसीसी भाषा के शब्द ला मोड से लिया गया है, जिसका अर्थ है प्रचलन या फैशन। आंकड़ों के संदर्भ में बहुलक वह मान है जो सबसे अधिक प्रचलित होता है। जैसे यदि हम इन प्रेक्षणों की बात करें तो इनमें बारह सबसे अधिक बार आया है। इस तरह हम कह सकते हैं कि प्रेक्षणों के इस समूह में बारह सबसे अधिक प्रचलित है, यानी कि बारह इन प्रेक्षणों का बहुलक है। अब यहाँ देखिए, यहाँ किसी प्रतियोगिता परीक्षा में बच्चों को प्राप्त अंक दिए गए हैं। यहाँ प्रेक्षणों की संख्या अधिक है, इसलिए संख्याओं को देखकर बहुलक ज्ञात करना आसान नहीं होगा। सुविधा के लिए हम आंकड़ों को बारंबारता बंटन सारणी में व्यवस्थित कर सकते हैं, जिसमें हम संख्या लिख सकते हैं और सभी प्रेक्षणों में वह कितनी बार आई है, इसे मिलान चिन्हों से दर्शाते हैं। मिलान चिन्हों की गिनती हमें प्रेक्षणों में उस संख्या की बारंबारता यानी फ्रीक्वेंसी बताती है। क्या हम बारंबारता के आधार पर बहुलक की पहचान कर सकते हैं? सोचिए सोचिए। बिल्कुल सही। किसी प्रेक्षण की बारंबारता हमें बताती है कि सभी प्रेक्षणों में वह प्रेक्षण कितनी बार आया है। इसलिए जिस प्रेक्षण की बारंबारता सबसे अधिक होगी, वह प्रेक्षण समूह में सबसे अधिक बार आया होगा, यानी कि सबसे अधिक प्रचलित होगा। इसलिए अधिकतम बारंबारता वाले प्रेक्षण को बहुलक कहा जा सकता है। जैसे यहाँ प्रेक्षण 35 सबसे अधिक 10 बार आया है, इसलिए यह बहुलक है। यह बहुलक 35 हमें बताता है कि अधिकतम बच्चों को 35 अंक प्राप्त हुए हैं। मान लीजिए यहाँ 32 अंक प्राप्त करने वाले छह बच्चे और होते तो इस स्थिति में 32 अंक प्राप्त करने वाले बच्चों की संख्या 10 होती, जो कि 35 अंक प्राप्त करने वाले बच्चों की संख्या के बराबर होती। इस तरह समूह में ऐसे दो प्रेक्षण होते जिनकी बारंबारता समान एवं सबसे अधिक होती। इस स्थिति में हमें दो बहुलक प्राप्त होते, इसलिए ध्यान रहे बहुलक एक से अधिक हो सकते हैं। अब चलिए बहुलक की विशेषताओं को समझें। बहुलक आंकड़ों के चरम मानों से प्रभावित नहीं होता, जैसे आंकड़ों के इन दो समूहों को देखिए। यहाँ दूसरे समूह में चरम मान छह अत्यधिक बड़ा है। शेष संख्याएँ एक जैसी हैं। यदि हम प्रत्येक समूह का माध्य यानी Mean ज्ञात करें तो हम देखते हैं कि दूसरे समूह में चरम मान छह सौ अट्ठानवे के कारण माध्य में अत्यधिक परिवर्तन हो रहा है। यदि हम इन दोनों समूहों का बहुलक ज्ञात करें तो यह 22.4 आता है। आप देख सकते हैं कि यह केंद्रीय प्रवृत्ति को निरूपित करने के लिए माध्य की तुलना में यह बहुलक अधिक उपयुक्त है। बहुलक का प्रयोग मात्रात्मक एवं गुणात्मक दोनों प्रकार के आंकड़ों के लिए किया जा सकता है। हमने मात्रात्मक आंकड़ों के उदाहरण देखे हैं। चलिए गुणात्मक आंकड़ों का उदाहरण देखें। मान लीजिए किसी परिवार को एक कार खरीदनी है। कार के रंग को लेकर परिवार के सदस्यों के मत इस प्रकार है। इनका बहुलक काला रंग है, इसलिए यह बहुलक की सहायता से कार के रंग से संबंधित निर्णय लेने में सहायता होगी। आंकड़ों के कुछ संग्रह ऐसे होते हैं जिनमें सभी प्रेक्षण समान बार दोहराए हुए होते हैं या फिर आंकड़ों में दो या दो से अधिक बहुलक होते हैं। ऐसी स्थिति में बहुलक एक उपयोगी माप नहीं होता। उदाहरण के लिए, यदि घर के सदस्यों द्वारा कार के रंगों का चयन निम्न प्रकार से किया गया होता तो क्या यह हमें कार के रंग से संबंधित निर्णय लेने में सहायक सिद्ध होता? सोचिए सोचिए। यहाँ प्रत्येक रंग दो बार दोहराया गया है, इसलिए किसी एक रंग का चयन करना आसान नहीं होगा। साधारणतः बहुलक का प्रयोग रेडीमेड गारमेंट उद्योग और जूता उद्योग काफी करते हैं। बहुलक उन्हें यह निर्णय लेने में सहायता प्रदान करता है कि किस साइज या माप का उत्पादन अधिक संख्या में करना चाहिए। तो आज हमने सीखा केंद्रीय प्रवृत्ति के एक मापक बहुलक के बारे में। अगले वीडियो में आंकड़ों की केंद्रीय प्रवृत्ति के मापों, माध्य, माध्यक और बहुलक से जुड़े कुछ दिलचस्प उदाहरण देखेंगे।